नमस्कार। सबसे पहले मैं रामानुजन कॉलेज का बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने मुझे इस वक्तव्य के लिए आमंत्रित किया। जैसा कि सभी जानते हैं, मेरा क्षेत्र नाटक साहित्य और रंगमंच है। मैं मुख्यतः आज के वक्तव्य को अपने ही क्षेत्र तक सीमित रखूँगा और जब जब जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ेगी, दूसरे क्षेत्रों के भी उदाहरण उसमें आते रहेंगे। मैं कोशिश करूँगा कि आपके साथ रंगमंच में स्त्री की भूमिका को लेकर, स्त्री के योगदान को लेकर, स्त्री विमर्श को लेकर आज तक जितना भी काम हुआ है, उसका एक प्रतिनिधि खाका आपके सामने प्रस्तुत करूँ। आमतौर पर हमारे यहाँ ये माना जाता है और जैसा कि हम जानते भी हैं कि समाज में शुरू से लेकर आज तक स्त्री की महत्वपूर्ण भूमिका होने के बावजूद उसे वो स्थान कभी नहीं दिया गया जिसकी कि वो अधिकारिणी है। बहुत ज़ोर शोर से इस संबंध में मनुस्मृति नामक ग्रंथ का नाम लिया जाता है। लेकिन इसी का एक सकारात्मक पक्ष ये है कि अगर हम कलाओं के इतिहास में जाएँ, जिसमें रंगमंच, जिस पर मैं मुख्य रूप से केंद्रित रहूँगा, वहाँ स्थिति इसके बिल्कुल विपरीत दिखाई देती है। अभी आप देखेंगे, मैं आपको आरंभ से लेकर आज तक नाट्य साहित्य और रंगमंच में उनका कितना बड़ा योगदान रहा है, इस पर हम डिटेल में बातचीत करने की कोशिश करेंगे। हम सभी जानते हैं कि हमारे यहाँ पर और हमारे ही यहाँ क्यों, शायद विश्व नाट्य साहित्य में नाटक और रंगमंच को लेकर जो सबसे पहला ग्रंथ रचा गया, वो भरत मुनि प्रणीत नाट्यशास्त्र है। कहते हैं कि इसकी रचना कम से कम 2000 साल पहले तो ज़रूर हुई है, क्योंकि भरत का समय विद्वानों ने या तो 300-400 ईसा पूर्व और या 300-400 ईसा के बाद, इस तरह से लगभग 700-800 बरस की सीमा में उनका समय निश्चित किया गया है। ये दुविधा इसलिए क्योंकि हमारे यहाँ के जितने भी प्राचीन विद्वान रहे हैं, चिंतक रहे हैं, नाटककार रहे हैं, उन्होंने कहीं भी अपने विषय में ऐसी जानकारियाँ नहीं दी हैं कि उनका एक समय निश्चित किया जा सके। फिर भी हम सुविधा के लिए यदि कम से कम 2000 साल पहले भी ये मान लें कि नाट्यशास्त्र रचा गया था, तो आइए देखते हैं वहाँ पर स्त्री को लेकर कितना चिंतन हुआ है। मैं पुनः इस बात को दोहराना चाहूँगा कि एक आम धारणा बनी हुई है कि वस्तु, नेता और रस जो नाट्यशास्त्र के तीन मुख्य विषय हैं साहित्य के विषय में, अर्थात कथावस्तु, नेता अर्थात नायक और रस, उससे होने वाला जो भी एक अनुभव है, आनंददायक अनुभव नाटक को देखने का, इसमें भी नेता पर सबसे ज़्यादा फोकस है, क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं उस वक्त राजनैतिक व्यवस्था में राजा का शासन है। लगभग सभी नाटकों के केंद्र में राजा मौजूद है। तो ज़ाहिर है कि सभी नाटकों की कहानियाँ, सभी नाटकों के कथ्य उसी के जीवन को लेकर घूमते हैं और मुख्य रूप से उसमें भी उसके प्रेम प्रसंगों को लेकर। तो ज़ाहिर है कि नायिका की उपस्थिति वहीं से आरंभ हो जाती है। ये अलग बात है कि नायक की सहचरी होने के अतिरिक्त उसका नाटकों में कोई बहुत ज़्यादा योगदान दिखाई नहीं पड़ता। लेकिन मैं मात्र चार नाटकों को आपके सामने रखकर इस बात पर आपका ध्यान केंद्रित करने की कोशिश करूँगा कि संस्कृत नाट्य साहित्य में भी जितना ध्यान नायक के चरित्र चित्रण को लेकर दिया गया है, उसके ठीक बराबर नायिका पर भी फोकस किया गया है। ये चार नाटक हैं, भास का स्वप्न वासवदत्ता, कालिदास का अभिज्ञान शाकुंतल, शूद्रक का मृच्छकटिक और भवभूति का उत्तर रामचरित। लगभग पहली शताब्दी से लेकर और आठवीं शताब्दी के बीच 800 साल के अरसे में बहुत से नाटक लिखे गए, लेकिन सुविधा के लिए मैं मात्र चार नाटकों को विमर्श के केंद्र में ला रहा हूँ, क्योंकि जो बात हम करना चाहते हैं कि स्त्री का एक अपना स्वतंत्र चरित्र संस्कृत नाटकों के बने बनाए ढांचे में भी, जहाँ आरंभ से लेकर अंत तक नायक छाया हुआ है, वहाँ पर उसकी अपनी पहचान किस तरह से अलग स्थापित होती है, ये एक एक करके हम इन चारों नाटकों के माध्यम से देखेंगे। सबसे पहले भास के नाटक स्वप्न वासवदत्ता को लीजिए।
भास ने स्वप्न वासवदत्ता से पहले एक नाटक लिखा था, प्रतिज्ञा यौगंधरायन। उसी की कहानी को आगे लेकर स्वप्न वासवदत्ता में पूरा किया गया है। संक्षेप में कहानी ये है कि उज्जैनी के राजा उदयन उज्जैनी का राज्य हार चुके हैं और उनका जो मंत्री है यौगंधरायन, जैसे हम चाणक्य जैसे मंत्री को देखते हैं इतिहास में, चौथी शताब्दी ईस्वी पूर्व में, उसी की एक तरह की छवि दिखाई पड़ती है यौगंधरायन में। वो चाहता है कि उदयन को उज्जैनी का राज्य भी मिले और साथ साथ मगध राज्य भी उनके अधिकार में आ जाए। इसके लिए वो बाकायदा एक योजना बनाते हैं कि महल में आग लग जाने की घटना का प्रचार करके, जिसमें उनकी पत्नी वासवदत्ता जलकर मर गई है, इस तरह का एक झूठा प्रचार करवा देते हैं। ज़ाहिर है कि उदयन बहुत दुखी होते हैं और उसके बाद यौगंधरायन वासवदत्ता को घूंघट पहनाकर उदयन के ही यहाँ पर अंतःपुर में छोड़ देते हैं कि मैं एक तपस्वी हूँ, मैं बाहर जा रहा हूँ, ये मेरी बहन है, ये यहाँ रहेगी तो सुरक्षित रहेगी। अब आप देखिए कि वासवदत्ता जैसा स्त्री पात्र अपनी इच्छा से उदयन के यहाँ छुप कर रहने के निर्णय को स्वीकार करती है। लगातार उदयन उसकी आँखों के सामने है, फिर भी वो अपनी पहचान उद्घाटित नहीं कर सकती जब तक के मगध की राजकुमारी पद्मावती का विवाह उदयन से संपन्न ना हो जाए, ताकि उसको मगध मिल जाए और फिर वो मगध की सहायता से उज्जैनी का राज्य भी वापस प्राप्त करे। तो कितनी दुविधा है, कितना अंतर्द्वंद्व है जो हम आज के आधुनिक नाटकों में देखते हैं, वो हमें स्वप्न वासवदत्ता जैसे कम से कम 2000 के आसपास लिखे हुए नाटक में दिखाई पड़ता है। और आखिर में जाकर जब वो देखती है कि जो कुछ यौगंधरायण और उसने मिलकर प्लान किया था, वो पूरी तरह से सफल हो गया है, तब वो अपना घूंघट उतार कर राजा उदयन के सामने आती है और पूरी तरह से अपनी पहचान को उनके सामने लाती है। तो इससे बड़ा स्त्री चरित्र मुझे नहीं लगता कि पूरे संस्कृत साहित्य में कोई देखने को मिलता है। इसीलिए ये कोई अतिशयोक्ति नहीं है कि कहा गया है कि अगर संस्कृत साहित्य के सभी नाटकों को जला दिया जाए, तब भी भास का नाटक स्वप्न वासवदत्ता ऐसा नाटक है जो उसमें से बिना जले हुए बाहर आ जाएगा। अर्थात इतना सशक्त, इतना जीवंत नाटक है और अगर ये जीवंतता उसमें मौजूद है तो ये वासवदत्ता की उपस्थिति के कारण है। आप इस पर गौर कीजिए, नाटक का नाम वासवदत्ता के नाम पर है। स्वप्न वासवदत्ता, सपने में वासवदत्ता या वासवदत्ता का सपना, क्योंकि पूरे नाटक में एक ऐसा दृश्य भी है जिसके आधार पर इस नाटक का ये नामकरण किया गया है कि उदयन लगभग नींद में है और बड़बड़ा रहा है वासवदत्ता वासवदत्ता। और वासवदत्ता वहाँ पर उसके सामने उपस्थित है, तब भी वो अपने आप को सामने नहीं ला सकती। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण दृश्य है नाटक में, जिस पर नाटक का नाम रखा गया। तो ये पहला नाटक जहाँ से कलाओं में स्त्री का महत्व हम देखना शुरू करते हैं। अब दूसरा नाटक कालिदास का अभिज्ञान शाकुंतल। मैं सब नाटकों के नाम, चूँकि हम हिंदी में बात कर रहे हैं, अगर हम इनके नाम संस्कृत में करेंगे तो स्वप्न वासवदत्तम हो जाएगा और अभिज्ञान शाकुंतलम हो जाएगा। लेकिन चूँकि हमारे संवाद का माध्यम हिंदी है, इसीलिए मैं उसको हिंदी में आपके सामने रख रहा हूँ। अभिज्ञान शाकुंतल। सबसे पहले तो कालिदास नाटक के शीर्षक के लिए भास के आभारी हैं। आप देखिए कि स्वप्न वासवदत्ता, अभिज्ञान शाकुंतल दोनों में कितनी साम्यता है। शकुंतला की स्मृति हो आना या के शकुंतला को ज्ञान हो जाना जानी पहचानी प्रेम कहानी है, मैं उस डिटेल में नहीं जाऊँगा। दुष्यंत कण्व मुनि के आश्रम में शकुंतला को पहली बार देखता है। दोनों में प्रेम होता है। दोनों कण्व ऋषि की अनुपस्थिति में गांधर्व विवाह करके पति पत्नी बन जाते हैं। दुष्यंत राजधानी लौट जाता है और ये कहकर कि मैं वहाँ पहुंचकर जब कण्व मुनि आ जाएँ तो वो तुम्हें मेरे पास भेज देंगे। शकुंतला को छोड़कर वो राजधानी लौट जाता है। कण्व ऋषि के आने के बाद वो भी सुनकर खुश होते हैं, प्रसन्न होते हैं कि दुष्यंत जैसे राजा ने उनकी कन्या को पसंद किया है और वो सहर्ष उसकी विदाई करते हैं अपने पति के घर भेजने के लिए। रास्ते में एक तीर्थ स्थान में नहाते हुए उसकी वो अंगूठी उंगली से फिसलकर पानी में गिर जाती है, जो कि दुष्यंत उसको अपने स्मृति चिन्ह के रूप में देकर गया था और उसको पता भी नहीं चलता। वो राज दरबार में पहुँचती है। बीच में एक छोटा सा प्रसंग है जिसमें दुर्वासा का एक शाप चलता है कि तू जिस आदमी के ध्यान में मग्न बैठी है, वो तुझे भूल जाएगा और जब तक तू कोई ऐसा चिन्ह नहीं दिखाएगी, तब तक उसको तुम्हारी स्मृति नहीं आएगी। अब दोनों आमने सामने खड़े हैं। आप देखिए वासवदत्ता का दृश्य, जो कि स्वप्न दृश्य है, यहाँ पर साक्षात दृश्य है। दुष्यंत और शकुंतला एक दूसरे के सामने खड़े हैं। दुष्यंत दुर्वासा के शाप के कारण उसको पहचान नहीं पा रहा है। शकुंतला तरह तरह से उसको प्रमाणित करने की कोशिश करती है कि मैं वही शकुंतला हूँ और ये देखो अंगूठी। लेकिन जब वो उंगली में देखती है तो अंगूठी वहाँ है ही नहीं। अंततः वो उसको अपमानित करके राज दरबार से बाहर निकाल देता है। शकुंतला मारीच ऋषि के आश्रम में रहने चली जाती है। कई वर्ष बीतते हैं। इस बीच में उसके यहाँ पुत्र का भी जन्म होता है। भरत उसका पुत्र है, जिसके नाम पर हमारे देश का भी नाम भारत हुआ है।
अब दुष्यंत कहीं से युद्ध विजय करके लौट रहे होते हैं तो वो मारीच के आश्रम में पहुँचते हैं। यहाँ फिर एक बार उनकी शकुंतला से भेंट होती है। किस तरह से एक बड़ा नाटककार एक ही जैसे दिखने वाले दृश्यों को बार बार दोहराता है। पहली मुलाकात भी आश्रम में होती है, कण्व मुनि के आश्रम में, कण्व ऋषि के आश्रम में, और ये अंतिम मुलाकात ये भी एक आश्रम में है, इस बार मारीच ऋषि के आश्रम में है, और वो क्षमा याचना करता है कि शाप के कारण मैं तुम्हें उस समय पहचान नहीं पाया, बाद में तुम्हारी अंगूठी एक मछुआरा मछली के पेट में चली गई और वो मछली उसको मिली और वो मछुआरा मेरे दरबार में पहुँचा अंगूठी लेकर। उसको देखते ही मुझे तुम्हारी याद आ गई। वो कहता है, लो, अब इस अंगूठी को दोबारा स्वीकार करो। मैंने इस नाटक को स्त्री विमर्श के लिए उदाहरण के रूप में क्यों चुना? ये है वो क्षण है। आज से 1500 साल पहले लिखे गए नाटक में एक स्त्री पात्र कहती है कि मुझे अंगूठी जैसी वस्तु पर विश्वास नहीं रहा। अर्थात हमारे बीच में जो संबंध है, अगर उसकी पुष्टि के लिए हमें इस तरह की भौतिक चीज़ों को सामने रखना हो तो मैं उन सबको अस्वीकार करती हूँ। आप सोचिए कि अस्वीकार पुरुष की तरफ़ से नहीं आ रहा है। पुरुष ने भी किया था जब उसने शकुंतला को राज दरबार से बाहर निकाल दिया था, लेकिन वो उसका अपना सुचिंतित निर्णय नहीं था। वो शाप के कारण वो ऐसा व्यवहार कर रहा था वहाँ। लेकिन यहाँ पर दोनों आमने सामने हैं और शकुंतला दुष्यंत की अंगूठी जैसी चीज़ को पहनने से इनकार कर देती है। मैं समझता हूँ कि हम आधुनिक रंगमंच में, आधुनिक नाटकों में, आज की फ़िल्मों में बार बार जब स्त्री इस तरह की कोई पहल करती है, उसको बड़े ज़ोर शोर से रेखांकित करते हैं तो उनको अभिज्ञान शाकुंतल के इस अंश को ज़रूर ध्यान में लाना चाहिए। अब इसी कड़ी में हमारे सामने मृच्छकटिक, संस्कृत में कहेंगे तो मृच्छकटिकम, मिट्टी की गाड़ी, शूद्रक का नाटक है। चारुदत्त जो कि एक व्यापारी है, लेकिन आजकल वो उतना बड़ा व्यापारी नहीं है, एक दरिद्र की तरह से जीवन जी रहा है। और वसंत सेना एक नगर वधु है, जिसे आज की भाषा में कहें तो वेश्या है। ये पुराने समय का एक पदवी थी नगर वधु, आम्रपाली, चित्रलेखा, अर्थात पूरे नगर की वधु है। कोई भी धनी मानी व्यक्ति उसका मूल्य देकर उसे अपने साथ शयन के लिए ले जा सकता था। ये एक कॉन्सेप्ट था तब के समाज में। तो वो वसंत सेना जिसके पास सब कुछ है, जो नगर की सबसे ज़्यादा धनी मानी स्त्री है, वो अपना सब कुछ छोड़कर दरिद्र चारुदत्त के साथ रहने आती है। कितना बड़ा चरित्र उभर कर आता है वसंत सेना जैसे जैसे पात्र का, जिनको प्रायः हम लोग सामान्य जीवन में हेय दृष्टि से देखते हैं। इसीलिए इस नाटक की बहुत बहुत चर्चा होती है। यहाँ तक कि गिरीश कर्नाड जैसे नाटककार ने इसको लेकर उत्सव नाम की फ़िल्म का निर्माण किया, जिसमें रेखा जैसी सशक्त अभिनेत्री ने वसंत सेना की भूमिका की थी। हालाँकि फ़िल्म व्यावसायिक रूप से उतनी नहीं चली, लेकिन अपनी विषय वस्तु, चरित्र चित्रण, अभिनय के कारणों से अवश्य चर्चा में रही। अब हम चौथे नाटक पर आते हैं। भवभूति का उत्तर रामचरित, और संस्कृत में कहेंगे तो उत्तर रामचरितम, अर्थात राम के जीवन का जो उत्तर पक्ष है, जब वो रावण को मारकर अयोध्या वापस लौट चुके हैं सीता के साथ, और फिर वो प्रसंग जहाँ उनका दूत उन्हें ये समाचार लाकर देता है कि आपको लेकर नगर में इस तरह की बातें की जा रही हैं कि दूसरे के घर में रही हुई स्त्री को आप अपने घर में रखे हुए हैं। राम बड़े आहत होते हैं और सीता को लक्ष्मण को आदेश देते हैं कि इसको आप किसी आश्रम में छोड़कर आ जाओ। सीता कोई विरोध नहीं करती, राम के निर्णय को स्वीकार कर लेती है। वहाँ पर वनवास में उसके दो पुत्रों का जन्म होता है।
वाल्मीकि मुनि का आश्रम है। वाल्मीकि राम की कथा लिख रहे हैं और राम की कथा को लव और कुश उन दोनों को कंठस्थ करा देते हैं। लव और कुश नगर नगर घूमकर राम की कथा गाते हुए अपने पिता को ढूंढ रहे हैं। आप देखिए कि एक दूसरे अर्थ में, प्रचलित अर्थ में, हमारी आज की फ़िल्मों में इस तरह के प्रसंग बहुत दिखाई पड़ेंगे कि गाना गाते गाते सब लोग मिल जाते हैं। अब लव और कुश संयोग से अयोध्या पहुँचते हैं। उनकी ख्याति राम ने भी सुनी है। तो वो उनको आमंत्रित करते हैं कि हमारे दरबार में आकर भी नाटक का मंचन कीजिए। तो लव और कुश के साथ एक नाटक मंडली भी है। अब आप देखिए कितना बड़ा दृश्य बन जाता है। जिसके बारे में नाटक है, वो सामने बैठा हुआ उसको देख रहा है। जो नाटक करने वाले लोग हैं, उनको नहीं पता कि हम जिसका नाटक कर रहे हैं, वो हमारे सामने बैठा है। नाटक मंचित होना शुरू होता है। उसमें सीता का वनवास, सीता की पीड़ा, सीता की सारी कहानी देखकर राम इतने भाव विह्वल हो जाते हैं कि वो मूर्छित होकर सिंहासन से गिर जाते हैं। ये भवभूति के नाटक में आठवीं शताब्दी में ये नाटकीय क्षण है। नाटक के अंदर नाटक हम लोग बहुत बढ़ चढ़कर हेमलेट नाटक में पोलोनियस के सामने हेमलेट के पिता की मृत्यु का जो नाटक किया जा रहा है कि कैसे मृत्यु हुई, उसके बारे में बहुत बात करते हैं। हमारे अपने नाट्य साहित्य में ये आठवीं शताब्दी का नाटक मौजूद है, जहाँ नाटक के भीतर नाटक हो रहा है और उस नाटक का वैसा ही प्रभाव पड़ता है जैसा कि हेमलेट में हेमलेट के पिता की हत्या के दृश्य को देखकर पोलोनियस के ऊपर पड़ता है। तो राम मूर्छित होकर गिरते हैं। आखिर में सीता उनको स्वीकार करती है। राम के मन में अपराध बोध है, गिल्ट, सेंस ऑफ गिल्ट, और सीता जैसा पात्र उनसे बहुत बहुत बड़ा दिखाई देने लगता है। तो मैंने सिर्फ ये चार नाटकों को इसलिए उदाहरण बनाया कि ये एक धारणा बनी हुई है कि प्राचीन शास्त्रों में या सामाजिक व्यवस्था में स्त्री को उतना महत्व नहीं दिया गया, लेकिन जब जब महत्व देने की बात आई है, स्त्रियों ने खुद आगे बढ़कर अपने आप को स्थापित किया है। गार्गी, मैत्रेयी, फिर मध्यकाल में आइए तो बनारस में मंडन मिश्र की पत्नी उभय भारती और शंकराचार्य, जो कि बहुत बड़े महात्मा हैं, बहुत बड़े संत हैं, उनका शास्त्रार्थ। फिर मध्यकाल में लोक नाट्य साहित्य में।